सभी का आपके अपने YouTube channel tech to wake में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने फेसबुक पेज की सभी सेटिंग्स को कैसे मैनेज कर सकते हैं, अपनी प्रोफाइल पिक्चर कैसे उसमें से ऐड कर सकते हैं और कवर पिक्चर भी ऐड कर सकते हैं और अपने चैनल का लोगो भी ऐड कर सकते हैं और अपने फ्रेंड्स को कैसे इनवाइट करेंगे, तो इन सब विषय के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, इसका पहले जो वीडियो था उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप फेसबुक पर अपना स्वयं का एक खुद का फेसबुक पेज कैसे क्रिएट कर सकते हैं। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप इस वीडियो को देख लीजिए, मैंने उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलिए आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको कि आप अपने फेसबुक पेज को कैसे मैनेज कर सकते हैं और उसकी सभी बेसिक सेटिंग्स के बारे में। तो चलिए आपको सिंपली अपना फेसबुक ओपन कर लेना है एप्लीकेशन और इस थ्री डॉट पर क्लिक करके आपके जो जो भी आपने पेज क्रिएट किया है उस पेज का नाम आपको यहाँ पर शो होने लगेगा। हमने लास्ट वीडियो में ये tech2wake नाम का एक फेसबुक पेज जो है वो क्रिएट किया है। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद मैंने देखिए यहाँ पर ये कवर फ़ोटो जो है वो पहले ही से ऐड करके रखा है और ये मेरा जो है वो लोगो है अपने फेसबुक पेज का। तो कवर फ़ोटो देखिए ये आपके जो है वो कवर फ़ोटो है और ये आपका लोगो है अपने आपके फेसबुक पेज का। यदि आपको अपना जो है वो कवर फ़ोटो को आपको ऐड करना है या चेंज करना है तो आपको सिंपली इस कैमरा वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी गैलरी से जो कवर फ़ोटो आपने बना के रखी है आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है। और यदि आप इस फेसबुक पेज का जो लोगो है आप इसको चेंज करना चाहते हैं, सिंपली आपको ये प्लस के साइन पर क्लिक करना है। प्लस के साइन पर जो है जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके बाद ये तीन ऑप्शन दिखाई देंगे। आपको choose a new profile picture पर क्लिक करके आप अपनी डायरेक्ट गैलरी में चले जाएंगे। गैलरी से आपको अपने पेज का एक जो है वो फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको वो अपलोड हो जाएगा। और यहाँ से अगर आप चाहते हैं तो आप अपने फेसबुक पेज की एक अगली सेटिंग आती है कि आप एक यूज़र नेम अपने पेज का जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, अपने पेज का एक यूज़र नेम बना सकते हैं। इससे होगा ये कि आप जब कभी भी आपके व्यूवर यहाँ जैसे ये सर्च बार में टाइप करेंगे ये आपका यूज़र नेम, तो आपका का जो फेसबुक पेज है वो उनके सामने डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। इसको सेलेक्ट करने के लिए, यूज़र नेम को बनाने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर ए, मैंने बना चुका हूँ अपना पेज का यूज़र नेम। यदि आपने नहीं बनाया होगा तो यहाँ पर choose a new user name का ऑप्शन आएगा। आपको सिंपली इस यूज़र नेम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और यूज़र नेम वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, थोड़ा सा समय लग रहा है, आपको बड़े केयरफुली इसको जो है वो करना है। ये क्या बोल रहा है, tech to wake to find your page easily, you can change your user name to edit page. देखिए ये बोल रहा है कि आप अपना यूज़र नेम चेंज भी कर सकते हैं।
तो फेसबुक पेज का एक यूज़र नेम भी क्रिएट कर सकते हैं। इससे होगा ये कि जब कभी आपके व्यूवर्स फेसबुक में पेज वाले ऑप्शन पर सर्च बार में टाप आपके जो यूज़र नेम है उसको टाइप करेंगे तो आपका फेसबुक पेज उनको आसानी से मिल जाएगा और वो आसानी से आपके फेसबुक पेज को फाइंड कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपना यूज़र नेम सेलेक्ट करने के लिए आपको ये थ्री डॉट पर क्लिक करना है, एडिट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। एडिट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज हेडर का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको इस वाले ऑप्शन पर यहाँ पर सिंपली क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको जो यहाँ पर आपका जो यूज़र नेम है वो दिखाई दे रहा है। जैसे मैंने अपने फेसबुक पेज का जो नाम है वही अपना यूज़र नेम सेलेक्ट किया है, tech2wake. यदि आप, आपका यूज़र नेम पहले ही से कोई व्यक्ति सेलेक्ट कर लेता है, मान लीजिए मैंने tech2wake एक लिखा तो यहाँ पर मेरे को देखा जाएगा कि ये अवेलेबल है। मान लीजिए मैंने टेक टू, देखिए मैं टेक टू किया तो यहाँ पर यह बता रहा है this user name it is not available, please enter user name that it is already taken. मतलब ये बोल रहा है कि ये जो यूज़र नेम है वो कोई व्यक्ति पहले से ले चुका है, यानी कि आप इसे नहीं ले सकते। तो जैसे मैंने ये tech2wake किया तो देखिए ये राइट का निशान, यहाँ ये राइट का निशान आ गया और यहाँ पर भी हरा निशान आ गया और ये जो यूज़र नेम है ये अवेलेबल है, मैं इसको ले सकता हूँ। तो आपको सिंपली क्रिएट यूज़र नेम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्रिएट यूज़र नेम पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये लोडिंग होगी और ये आपका यूज़र नेम फाइनली क्रिएट हो जाएगा। यूज़र नेम क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पर ये एक बटन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ये बटन का ऑप्शन सिंपली खाली रहता है। बेसिकली यदि आप इस बटन पे अपना ईमेल आईडी सेट कर देते हैं तो कोई भी व्यक्ति आपके व्यूवर आपको सीधे मेल कर सकते हैं। इस बटन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डायरेक्ट मेल कर सकते हैं। यदि आप कोई प्रोडक्ट की सेलिंग करते हैं, मान लीजिए किसी व्यूवर को कोई प्रोडक्ट पसंद आता है और उसको बाई करने में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी हो रही है तो आप यहाँ पर एक बटन सेट कर दीजिएगा, आपसे वो मदद मांग सकता है। तो चलिए हम सिंपल इस बटन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। बटन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। आपको सिंपली यहाँ से अपनी, यहाँ पर आपको अपनी ये जो ईमेल आईडी है उसको टाइप कर देना है और ईमेल आईडी टाइप करने के बाद ये सेव वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ईमेल आईडी अपनी जो भी टाइप करना रखना चाहते हैं उस ईमेल आईडी को टाइप करके आप सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये सेंड ईमेल का ऑप्शन दिखाई देगा, यानी कि आपने अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पर बटन में सेट कर दिया है। कोई भी व्यक्ति डायरेक्ट यहाँ से आपको मेल कर सकता है किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए। यहाँ पर आपको यह ग्रो योर बिजनेस दिखाई देता है और यानी कि आप अपने बिजनेस को कैसे ग्रो कर सकते हैं और प्रमोट योर पेज. यदि आप अपने पेज पर ज़्यादा व्यूवर्स लाना चाहते हैं तो आपको सेवेंटी फोर रुपये का जो है वो चार्ज लगेगा। आप इस पर पे करके भी अपने पेज को प्रमोट कर सकते हैं। इससे होगा ये कि देश भर के जो व्यूवर है वो आपको आपके पेज पर जो है वो फेसबुक पर ऐड आएंगे आपके पेज के, तो इससे आपके व्यूवर्स बढ़ेंगे। और यहाँ पर आप आपके फॉलोअर देख सकते हैं, एक दो फॉलोअर यहाँ पर हैं और आप कोई भी पोस्ट क्रिएट करना चाहते हैं, मान लीजिए आपने कोई प्रोडक्ट अमेज़न एफिलिएट प्रोग्राम से आप लिंक है और आप अमेज़न एफिलिएट पर काम करते हैं और अपने प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हैं, तो आप सिंपली यहाँ से क्रिएट अ पोस्ट पर क्लिक करेंगे। क्रिएट या पोस्ट करने के बाद आप सिंपली यहाँ पर उस प्रोडक्ट का लिंक टाइप करेंगे और पेस्ट करने के बाद इस शेयर वाले ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कर देना है। तो चलिए अभी हमें नहीं करना है ऐसा कुछ, तो आप ऐसे शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके एक पेज क्रिएट कर सकते हैं। और आपने जितनी भी पोस्ट की है, आपने जितनी भी पोस्ट की हुई है तो एक यहाँ पर उन सारी पोस्ट की जानकारी आपको दिखाई दे जाएगी। और इन पोस्ट पर क्लिक करके लोग डायरेक्ट ही आपके यूट्यूब पेज या आपके जो भी स्पॉन्सर्ड वेबसाइट है उस पर जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने फेसबुक पेज की बेसिक सेटिंग्स के बारे में बात किया और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।